सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा तीन का पर्यावरण अध्ययन विषय का पाठ बीस, संचार के साधन का पहला प्रकरण चिट्ठी की यात्रा के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए करते हैं पाठ बीस को शुरू, जो कि आपकी इस पाठ्य पुस्तक का अंतिम पाठ है। पाठ बीस, संचार के साधन। सबसे पहले ये देखो बच्चों कि संचार किसे कहते हैं। तो संचार का अर्थ होता है कि कोई भी सूचना या हमारी कोई भी बात है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जिन साधनों के द्वारा पहुंचाई जाती है उसे हम संचार के साधन कहते हैं। जैसे देखिए, आपको यहाँ कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं। ये है रेडियो, टेलीविज़न, मोबाइल, कुछ साधन और हैं। जैसे यहाँ लिखा है पत्रिका, पोस्ट कार्ड आदि। तो जो ये चित्र आप देख रहे हैं, ये सभी चित्रों से इन्हें हम संचार के साधन कहते हैं। और इन्हीं साधनों के द्वारा हम अपनी कोई भी बात या कोई भी सूचना एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाते हैं। अब देखिए, जो नीचे चित्र दिए गए हैं उनके हमें यहाँ इस तरफ नाम लिखने हैं। तो सबसे पहला जो साधन है संचार का, उसका नाम है रेडियो। तो इस तरह से आप भी अपनी पुस्तक में लिखेंगे रेडियो। दूसरा है टेलीविज़न, जिसे हम टीवी भी कहते हैं। तो इस तरह से इसका नाम भी लिख लिया। और तीसरा संचार का साधन है मोबाइल, और आप भी इसे लिखिए मोबाइल। इसके बाद अगला चित्र है पत्रिका। जैसे कोई भी पत्र पत्रिका हो सकते हैं, अखबार हो सकता है, समाचार पत्र हो सकते हैं। तो आप इसे यहाँ पर इस तरह से समाचार पत्र लिख लीजिए, ठीक है। इसके बाद ये है पोस्ट कार्ड, जिसे हम डाकघर में जा कर के पोस्ट करते हैं। तो इस तरह से हमने इन संचार के साधनों के बारे में देखा। तो एक बार फिर हम देख लेते हैं कि संचार के साधन किसे कहते हैं। इस प्रकार वे साधन जो सूचना या समाचारों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के काम आते हैं, उन्हें संचार के साधन कहते हैं। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर कुछ प्रश्न हैं। आपने इनमें से कौन कौन से साधनों का उपयोग किया है? तो देखिए बच्चों, इनमें से हमने लगभग सभी साधनों का उपयोग किया है। रेडियो, टेलीविज़न, मोबाइल, पत्रिकाएँ, अखबार, पोस्ट कार्ड, इन सभी साधनों का उपयोग हमने किया है। इसके बाद दूसरा प्रश्न ये है कि इनमें से कौन से साधन के लिए बिजली की आवश्यकता होती है? तो देखिए, इन जो संचार के साधन हैं, इनमें से बिजली की आवश्यकता टीवी में और मोबाइल में। मोबाइल की जो बैटरी होती है, उसे चार्ज करने के लिए बिजली की आवश्यकता होती है। इसके बाद देखो, तीसरा प्रश्न है, सूचना के साधनों को उनकी विशेषताओं के आधार पर वर्गीकृत कर तालिका में भरिए। तो चलिए अब वो तालिका देखते हैं हम। ये देखिए, ये तालिका है जिसमें केवल सुनकर सूचना प्राप्त करना। कैसे? केवल सुनकर, कि किन किन साधनों से हम केवल सुनकर सूचना प्राप्त करते हैं। उसके बाद है केवल देखकर और पढ़कर सूचना प्राप्त करना। और तीसरे नंबर पर है देखकर और सुनकर सूचना प्राप्त करना। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि किन किन साधनों से केवल हम सुनकर सूचना प्राप्त करते हैं। तो नंबर एक पर है रेडियो, टेलीफोन, जो पहले सिंपल फ़ोन होते थे बटन वाले, वो टेलीफोन, मोबाइल, ढोल नगाड़े, वायरलेस और हरकारे। अब हम देखेंगे ऐसे साधन जिन्हें हम देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। तो पोस्ट कार्ड जिसे हम देखकर और पढ़कर सूचना प्राप्त करते हैं। अखबार, पत्र पत्रिकाएँ, विज्ञापन के जो पोस्टर लगे होते हैं जैसे दीवार पर, खंभों पर आपने देखा होगा, तो उनसे भी हमें सूचना प्राप्त होती है। और चैट, जैसे हम मोबाइल में जो लिख कर, जैसे कि व्हाट्सएप पर हम लिखते हैं, तो इस तरह से हम देखकर और पढ़कर सूचना प्राप्त कर सकते हैं। और तीसरे नंबर पर है जिन्हें हम देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। तो मोबाइल, जो टच वाले मोबाइल होते हैं, उनमें हम किसी चीज़ को देखकर, सुनकर, पढ़कर हर तरीके से सूचना प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद है टेलीविज़न।
फिर वीडियो चैट, वीडियो कॉल करना, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना। तो इस तरह से हम ये सारे हमारे संचार के साधन हैं। इसके बाद देखिए, आगे है चिट्ठी की यात्रा। भानु मुंडवा नागौर का रहने वाला है। उसकी मौसी फलोदी में रहती है। फलोदी जोधपुर के पास है। उसने एक दिन अपनी मौसी को पोस्ट कार्ड पर पत्र लिखा। फिर उसने पोस्ट कार्ड को पोस्ट ऑफिस के लेटर बॉक्स में डाला। ये देखो, चित्र में दिख रहा है आपको भानु, और वो अपनी मौसी को पोस्ट कार्ड लिख रहा है। और उसने पोस्ट कार्ड लिखने के बाद क्या किया, पोस्ट को लेटर बॉक्स में डाल दिया। आप देखिए कि लेटर बॉक्स क्या होता है, या आपने इस तरह का लाल रंग का डब्बा देखा होगा, इसे कहते हैं लेटर बॉक्स। इसमें क्या है, हम अपने पत्र, चिट्ठी, पोस्ट कार्ड लिख करके और यहाँ डाल देते हैं। और फिर एक पोस्टमैन होता है जिसे हम डाकिया कहते हैं, वो ये चिट्ठी यहाँ से निकालता है और उस चिट्ठी के ऊपर जो पता लिखा होता है उस स्थान पर उसे पहुँचा देता है। तो ये देखो, इस पहले चित्र में ये जो पोस्टमैन है डाकिया, वो लेटर बॉक्स से चिट्ठी निकाल रहा है और दूसरे चित्र में पोस्टमैन चिट्ठियों को ले जा रहा है और जो उसका जहाँ का स्थान होगा वहाँ पर उसे पहुँचा देता है। तो पोस्टमैन यानी डाकिया द्वारा यह चिट्ठी मौसी के यहाँ फलोदी पहुँच गई। तो आप भी करके देखना कि अपने घर के डाक का पता लिखिए ताकि आपको लिखा पत्र आप तक पहुँच सके। तो आपके घर का जो पता है वो आपको लिखना है, जिसमें आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, मकान नंबर, गली नंबर, शहर का नाम और ज़िला, राज्य, कि हमारा राज्य जैसे राजस्थान है। तो इस तरह से आपको अपने घर का पता उस पत्र पर लिखना है। अब इसके बाद हम देखेंगे मानव के विकास के साथ संचार साधनों की यात्रा। जैसे जैसे मनुष्य ने विकास किया वैसे वैसे संचार के साधनों की यात्रा भी बढ़ती गई।
जब ये संचार के साधन नहीं थे, मोबाइल, टीवी, रेडियो, अखबार, पोस्ट कार्ड, ये जब चीज़ें नहीं थी, तब मनुष्य अपनी कोई भी सूचना या समाचार वो कैसे भेजता था? तब क्या करते थे? पहले ढोल नगाड़ों के माध्यम से संदेश भेजे जाते थे। जैसे बच्चों, आपने टीवी में देखा होगा कि जब राजा होते थे तो राजा के समय में उनके कुछ लोग सैनिक सुनो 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 इस तरह से बोलते थे और साथ में ज़ोर ज़ोर से ढोल और नगाड़े भी बजाते थे। तो फिर गांव के लोग उनके पास इकट्ठा हो जाते थे और वे समझ जाते थे कि राजा का कोई संदेश है, कोई समाचार है। तो कहने का मतलब है कि पहले लोग ढोल नगाड़ों के माध्यम से भी अपने संदेश भेजते थे। कई बार संदेशों को कबूतर के माध्यम से भी भेजा जाने लगा और उस समय हरकारे भी संदेश लाने व ले जाने का काम करते थे। हरकारे भी एक व्यक्ति होते हैं, जिन्हें हम दूत भी कह सकते हैं, वो भी संदेश को लाना और ले जाने का काम करते थे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, पोस्ट ऑफिस बने, डाकघर बने और इन पोस्ट ऑफिस के माध्यम से पत्रों से संदेश भेजे जाने लगे। और अब हम आधुनिक समय में बात करें, वर्तमान में, तो आज के समय में टेलीफोन, फैक्स, मोबाइल और इंटरनेट जैसे संचार माध्यम के आने से हम संदेश को तुरंत भेज सकते हैं। तो देखा आपने बच्चों इस तरह से कि जैसे जैसे मनुष्य का विकास हुआ, मनुष्य ने प्रगति की, वैसे वैसे संचार के साधनों का भी विकास हुआ। तो आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे। अगली वीडियो में देखेंगे कि संचार के आधुनिक साधन कौन कौन से हैं, उनके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। धन्यवाद बच्चों।